सभी को जय मसीह की। बाइबल को समझना। पुराना नियम का आरंभ परमेश्वर से होता है। उत्पत्ति अध्याय एक का एक में ऐसा लिखा है, आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। नया नियम का आरंभ प्रभु यीशु मसीह से होता है। मत्ती अध्याय एक का एक। बाइबल यीशु मसीह को जगत का उद्धारकर्ता के रूप में चित्रित करती है। बाइबल के पीछे और नीचे, बाइबल के ऊपर और आगे बाइबल का परमेश्वर है। बाइबल परमेश्वर का लिखित प्रकाशन है जिसमें मनुष्य के लिए उसकी इच्छा प्रकट होती है। मेरे प्यारो, बाइबल परमेश्वर के द्वारा लिखित प्रकाशन है जिसमें मनुष्य के लिए उसकी इच्छा प्रकट होती है। बाइबल के द्वारा परमेश्वर अपना प्रकाशन को हमें देते हैं, अपना इच्छा को हमें प्रकट करते हैं। इसका मूल विषय प्रभु यीशु मसीह के द्वारा उद्धार है। इसमें छियासठ पुस्तक है और बाइबल को चालीस लेखकों के द्वारा लिखी गई है और इनको लिखने में लगभग सोलह सौ वर्ष लगे हैं। मेरे प्यारो, बाइबल को लिखने के लिए लगभग सोलह सौ वर्ष लगे हैं। पुराना नियम मुख्यतः इब्रानी भाषा में लिखा गया था, कुछ छोटे हिस्से आरामी भाषा में। मसीह युग के प्रारंभ से लगभग सौ वर्ष पूर्व पुराना नियम का अनुवाद यूनानी भाषा में हो चुका था। स्मरण रखें कि अंग्रेज बाइबल का अनुवाद इन मूल भाषाओं से हुआ है। बाइबल का शब्द यूनानी भाषा के बिब्लस शब्द से आया है। मेरे प्यारो, बाइबल को तीन भाषाओं से लिखा गया है। पुराना नियम को इब्रानी और आरामी भाषा में और नया नियम को ग्रीक भाषा में। नियम का अर्थ क्या है? मेरे प्यारो, बाइबल में पुराना नियम है और नया नियम है। नियम का शब्द का अर्थ है वाचा या सहमति। पुराना नियम वो वाचा है जिसे परमेश्वर ने यीशु मसीह के आगमन से पूर्व मनुष्य मनुष्य उसके उद्धार के लिए बांधी थी। नया नियम वो वाचा है जिसे परमेश्वर ने मसीह के आगमन के पश्चात मनुष्य से उसके उद्धार के लिए बांधी है। पुराना नियम का वाचा। पुराना नियम में हम व्यवस्था की वाचा को पाते हैं, नया नियम में हम अनुग्रह की वाचा को पाते हैं जो यीशु मसीह के द्वारा मिलता है। दोनों एक दूसरे से पूरक है। गलातियों अध्याय तीन सत्रह से पच्चीस। पुराना नियम आरंभ करता है जिसे नया नियम पूरी करती है। पुराना नियम सीनै पर्वत के चारों ओर एकत्र करता है और नया नियम कलवरी के चारों ओर एकत्र करता है।
पुराना नियम का संबंध मूसा से है, नया नियम का संबंध यीशु मसीह से है। यूहन्ना अध्याय एक का सत्रह। बाइबल के लेखक में से राजा और राजकुमार, कवि और दार्शनिक, भविष्यद्वक्ता और राजनेता थे। कुछ तो उस समय की कलाओं में निपुण थे और कुछ अशिक्षित मछुए थे। पुराना नियम का विभाजन। पुस्तकें पुराना हो जाती है, परंतु ये पुस्तक बाइबल सदियों से पढ़ी जा रही है। अधिकांश पुस्तकें आयु के अनुसार पढ़ी जाती है, परंतु बाइबल को वृद्ध और युवक दोनों एक समान प्रेम करते हैं। बाइबल का विभाजन। पहला भाग है व्यवस्था। व्यवस्था में पांच पुस्तक है, उत्पत्ति से लेकर व्यवस्था विवरण तक। दूसरा है इतिहास के पुस्तक, यहोशू से लेकर एस्तेर तक। तीसरा है काव्य पुस्तक है, अय्यूब से लेकर श्रेष्ठ गीत। चौथा है भविष्यवाणी, ईसाया से लेकर मलाकी तक। इस भाग को दो भाग में बांटा गया है, बड़े नबी और छोटे नबी। बड़े नबी ईसाया से लेकर दानियल तक और छोटे नबी उससे से लेकर मलाकी तक। नया नियम की पुस्तकें प्रभु यीशु मसीह के चरित्र और शिक्षा को प्रदर्शित करने के लिए लिखा गया था, जो नई वाचा का मध्यस्थ है। मेरे प्यारो, प्रभु यीशु मसीह नए नियम का मध्यस्थ है और नया नियम को लगभग नौ लेखकों के द्वारा लिखा गया है। नए नियम की पुस्तक को निम्न समूह से बांट सकते हैं। नया नियम का विभाजन। पहला सुसमाचार के पुस्तक है, मत्ती से लेकर यूहन्ना तक। दूसरा इतिहास पुस्तक, प्रेरितों का काम, पत्रियां रोमियो से लेकर यहूदा तक, और भविष्यवाणी की पुस्तक प्रकाशित वाक्य। आज के इस अध्ययन के द्वारा परमेश्वर हम सभी को ब्लेस करे।